नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल SETTLEMENT TV। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा और उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँच जाए। तो दोस्तों फाइनली आज हम एक बात करने वाले हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और अगर आपने किसी भी लोन ऐप से लोन लिया है तो ये बात, ये वीडियो आपको ज़रूर देखनी चाहिए, ये बात आपको ज़रूर सुननी चाहिए। मेरी मेरी खुद की राय है, ये केवल एक राय है, एक सलाह है, एक मशवरा है बस, और इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप सब्सक्राइब करते हैं ना तो मुझे अच्छा लगता है, दिल से मैं वीडियो बना पाता हूँ कि आप जब चैनल सब्सक्राइब करते हैं मेरा एक भी सब्सक्राइबर इंक्रीज़ होता है, मुझे अच्छा लगता है। तो सब्सक्राइब कीजिए, नीचे रेड कलर का बटन है, अभी तुरंत सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो में बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों आज जो बात है वो बात है लोन ऐप्स के हैरेसमेंट के संबंध में। हैरेसमेंट आप समझ सकते होंगे, मतलब ये जो भी लोन ऐप्स हैं, चाहे कोई भी, मैं नाम नहीं लूँगा किसी का भी, लेकिन बहुत सारे लोन ऐप हैं जो कि बहुत ज़्यादा मेंटली हैरेसमेंट कर रहे हैं, दिन रात कॉल करते हैं, वो आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट को डाउनलोड कर लेते हैं अपने पास और दिन रात कॉल करते हैं, और आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो, बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाते हो, आप समझ रहे हो, मतलब आप चैन से सो भी नहीं पाते। मैं आपको इससे ज़्यादा क्या बोलूँ। और आपको इतना हैरेसमेंट किया जाता है, आपके फैमिली के पास कॉल की जाती है, आपके रिलेटिव्स के पास कॉल की जाती है, आपके रिलेटिव को यहाँ तक कि गालियाँ भी दी जाती हैं। ये कोई तरीका नहीं है, किसी भी प्रकार का आरबीआई का तरीका नहीं है। ये जो हैरेसमेंट करते हैं, ऐसे हैरेसमेंट नहीं कर सकते। आरबीआई की साफ साफ गाइडलाइन है, कोई भी रिकवरी एजेंट किसी भी बोरोवर को मेंटली हैरेसमेंट या आ, कैसे भी हैरेसमेंट नहीं कर सकता। हरासमेंट या हैरेसमेंट, मेरा थोड़ा प्रोनाउंसिएशन अलग है, तो ये नहीं कर सकता, प्रताड़ित नहीं कर सकता किसी भी प्रकार से, चाहे कोई भी तरीका हो उसके हिसाब से प्रताड़ित नहीं कर सकता। तो आरबीआई की गाइडलाइन में बिल्कुल भी नहीं आता ये, आप इस चीज़ से निश्चिंत हो जाइए कि आरबीआई की गाइडलाइन में ऐसा आता है कि आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट को कॉल किया जाएगा। किसी की भी कॉन्टैक्ट लिस्ट को डाउनलोड करने का अधिकार नहीं है किसी के पास। डेटा प्रोटेक्शन एक्ट है भारत के पास, और अगर डाउनलोड कर भी लेता है वो तो उस पर उनको कॉल करके सूचना देने का भी अधिकार नहीं है। अगर वो आपके डेटा का मिसयूज करते हैं, सपोज कीजिए उन्होंने कोई व्हाट्सएप ग्रुप बनाया और आपको वहाँ पर वो गालियाँ लिख रहे हैं, तो ये भी उनके पास अधिकार नहीं है। ये मैं आपको एक बेसिक नॉलेज बता रहा हूँ, ये होना बहुत ज़रूरी है। और इस वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे ना लास्ट तक, तो शायद आज रात आप चैन से सो सकते हैं। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ। देखिए, एक मैंने वीडियो बनाई थी अभी कुछ दिनों पहले मेरे इस चैनल पे, आप नीचे आके सर्च कर दीजिएगा how to delete delete contact list from loan apps.
तो उस वीडियो पे रिस्पॉन्स भी अच्छा मिला, अच्छे खासे व्यूज़ मिले और उस वीडियो से कुछ लोगों को, बहुत ही कम लोगों को फ़ायदा भी हुआ। कॉन्टैक्ट लिस्ट रिमूव हो गई बहुत सारे लोगों की। अब ऐसा हुआ कैसे, ये भी बताता हूँ। ऐसी वो ट्रिक हर किसी ऐप पे वर्क नहीं करती, 90% ऐप पे वो ट्रिक वर्क नहीं करती है, लेकिन एक बार आप करके देख लेंगे तो हो सकता है आप थोड़ा सा फ़ायदे में हो जाएं, क्योंकि हो सकता है आपकी ऐप पर वो ट्रिक वर्क कर जाए। तो आप नीचे आके वहाँ पर कमेंट भी पढ़िएगा, उस कमेंट में बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है कि उनके पास ट्रिक ये वर्क कर गई है। तो अब आगे बात बताता हूँ। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि कॉन्टैक्ट लिस्ट में कैसे भी डिलीट करवा दूँ लोन ऐप के पास से। तो देखिए, वो बस एक ट्रिक है, कॉन्टैक्ट लिस्ट डिलीट नहीं हो पाती है। ट्रिक ये होती है कि बहुत सारी जो ऐप होती हैं वो केवल डेटा ओवरराइट पे काम करती है, मतलब कि उनके पास जब डेटा जाता है और कोई नया डेटा जाता है तो उसके ऊपर ओवरराइट हो जाता है, तो वो पुराना डेटा डिलीट हो जाता है, नया डेटा आ जाता है। ये एक ट्रिक है, तो ये ऐसे वर्क करती है। और जो बहुत सारी लोन ऐप होती हैं वो क्या करती हैं, अपने एक सर्वर पे जितने भी आपके कॉन्टैक्ट होते हैं उनको सेव करके रखती हैं। आ, मतलब कि जैसे भी आप लोन ऐप इंस्टॉल करते हैं और उनसे लोन अवेल करते हैं, एक्सेस देते हैं वहाँ पर कॉन्टैक्ट का, आपकी मेमोरी का, या आपकी मीडिया फाइल्स का, लोकेशन का, मैसेज का, आप बहुत सारे एक्सेस देते चले जाते हैं, कॉल लॉग्स का। तो जैसे ही आप उनको एक्सेस देते हैं, वहाँ पर उनके पास एक सर्वर होता है, उसमें वो जाकर सेव हो जाता है डेटा। आप वहाँ से आप डिलीट कराना बहुत ही मुश्किल होता है, वो आप करा ही नहीं सकते पहले तो, क्योंकि कोई भी ऐप नहीं करेगी, क्योंकि उनका काम है मेंटली हैरेसमेंट करके पैसा निकालना। तो ये बात दिमाग में बैठा लीजिएगा, वो ट्रिक हर एक ऐप पर वर्क नहीं करती, लेकिन आप एक बार उस ट्रिक को यूज़ करके देखो। उससे पहले मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपके गूगल ड्राइव में फ़ोटो या कुछ भी मीडिया फाइल वगैरह पड़ी है तो उसको कहीं और सेव कर लीजिएगा, क्योंकि वो भी जाएगा फिर। तो इसलिए कह रहा हूँ कि वो जो ट्रिक है उसको एक बार करके देखिएगा। मैं किसी से ज़बरदस्ती नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल एक बात बोल रहा हूँ, अपना मैंने एक और रिसर्च की एक तरीका निकाला, तो आप उस ट्रिक के थ्रू करके देखिएगा। बहुत सारे लोगों ने इस संबंध में वीडियो बनाई है, लेकिन मैंने भी बनाई है, तो आप एक बार करके देखिए। अब बात आती है कि इनके हैरेसमेंट से कैसे बच, बचा जाए। मतलब ये जो कॉल करते हैं कॉन्टैक्ट लिस्ट पे, क्या इनका कोई परमानेंट सोल्यूशन है? ये सबके दिमाग में एक सवाल है कि इसका क्या परमानेंट सोल्यूशन है। देखिए, आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट को डाउनलोड किया गया है, आपके रिश्तेदारों को कॉल किया जाता है, आपके रिलेटिव को गालियाँ दी जाती हैं, मैसेज किए जाते हैं। आप भी अपने रिलेटिव को बताइए ना कि मुझसे धोखे से एक फेक लोन ऐप इंस्टॉल हो गई थी, उन्होंने मेरे कॉन्टैक्ट लिस्ट का एक्सेस ले लिया है, मैंने इस संबंध में कंप्लेंट रजिस्टर करा दी। आप भी आरबीआई कंप्लेंट पोर्टल में कंप्लेंट कराइए, साइबर क्राइम में भी कंप्लेंट कराइए, आप पुलिस थाने में भी जाके कंप्लेंट रजिस्टर करा सकते हैं, और बहुत जगह साइबर सेल भी होती हैं, तो वहाँ पर आप जाइए और उनको बोलिए कि मेरे साथ ऐसे ऐसे प्रॉब्लम हो रही है, ये लोगों ने मेरे कॉन्टैक्ट लिस्ट का एक्सेस कर लिया है और जो कि बिल्कुल इलीगल है, इलीगल, गलत, बिल्कुल गलत है। तो उनको बताएंगे आप, तो हो सकता है आपकी पुलिस में भी कंप्लेंट रजिस्टर हो, या उसका फ़ोटो आप अपने रिलेटिव्स को भेज देना कि देखिए मैंने कंप्लेंट रजिस्टर करा दी है अब आपके पास अगर कोई कॉल आता है तो इसकी ज़िम्मेदारी मेरी नहीं है। फेक लोन ऐप थी, मैंने कंप्लेंट रजिस्टर करा दी है, वो ऐसी कॉल करेंगे आपके पास, आपको अगर कॉल करते हैं तो आप उनको उसी भाषा में जवाब दे सकते हैं, या फिर आपको जो भी कार्रवाई करनी है आप कीजिए अपने हिसाब से। मैंने अपनी कंप्लेंट की एक फ़ोटो कॉपी या कुछ उनको फ़ोटो वगैरह सेंड कर देना व्हाट्सएप के थ्रू या जैसे भी, और व्हाट्सएप पर एक स्टेटस लगा लूँ कि ऐसे ऐसे मेरा फ़ोन जो है वो ऐसे ऐसे एक फेक लोन ऐप के द्वारा जो है एक्सेस किया गया है। तो अगर आपके पास कोई कॉल आता है ऐसे स्टेटस वगैरह लगा के सेंड वगैरह कर दो, मैसेज सेंड कर दो सबके पास कि अगर आपके पास ऐसे कोई कॉल आता है, मेरी मुझे कोई गालियाँ देता है या मेरे बारे में कोई आ, आपको बोलता है कि आप गारंटर हो उस लोन में, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो फेक लोन ऐप है बोल देना। क्योंकि ये जो काम करते हैं ना वो फेक ही माने जाते हैं, फर्जी ही माने जाते हैं। क्योंकि रजिस्टर्ड एनबीएफसी, रजिस्टर्ड एनबीएफसी भी बहुत सारे ऐप हैं ऐसे जो रजिस्टर्ड हैं एनबीएफसी, लेकिन वो ये काम करते हैं क्योंकि वो जो आपको लोन देते हैं ना वो दिखाते ही नहीं गवर्नमेंट के लिए कि हमने इनको लोन दिया, क्योंकि सात और पंद्रह दिन का टेन्योर गवर्नमेंट की तरफ, आरबीआई की तरफ से भी नहीं है। ये भी मैं आपको क्लियर कर दूँ, सात और पंद्रह दिन के लिए लोन नहीं दिया जाता है, ये भी आरबीआई गाइडलाइन में है। मतलब आरबीआई की तरफ से भी तो एक रूल्स बनाए गए हैं ना हर किसी बैंकिंग सिस्टम के लिए, मतलब चाहे वो एनबीएफसी हो या बैंक हो, इन सबके गॉडफादर तो आरबीआई है। तो आरबीआई की तरफ से रूल है कि सात और पंद्रह दिन के लिए लोन नहीं दिया जाएगा, इस चीज़ को ध्यान रखिए। और एक बात मैं आपको और बता दूं कि जी आप ये जो आपके फ़ोटोज़ वगैरह सेंड करते हैं ये भी इलीगल है, ये आपके बारे आपकी डिटेल्स कोई शेयर करते हैं लोन की। अगर आपके एक बात आपको बता दूं, बैंक और एनबीएफसी के लिए आरबीआई ने ये तक बोल रखा है कि आपके पड़ोसी को भी वो ये नहीं बता सकते कि आपने कितने रुपए का लोन लिया है या आपके ऊपर कितने रुपए का लोन है। ये बहुत एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है। दूसरी बात, आप अपना सिविल चेक किया कीजिए, सिविल में उस लोन का रिकॉर्ड है या नहीं है, ये ज़रूर चेक कीजिए। और अगर वो ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं आपसे तो उसकी कंप्लेंट कीजिए। जितने भी लोन ऐप आपको हैरेसमेंट कर रहे हैं उन सबसे अपना लोन एग्रीमेंट लेटर मांगिए, क्योंकि ऐसे अगर मानसिक प्रताड़ना आप झेलेंगे तो बहुत सारे तो कमेंट मेरे पास बहुत सारे लोगों के व्हाट्सएप पर मैसेज आते हैं। मैं व्हाट्सएप अब यूज़ नहीं करता हूँ इतना, क्योंकि मैं लोगों को एक एक मतलब पर पर्सन कैसे समझा सकता हूँ। मेरे पास अगर आप खुद सोचिएगा, मेरा एक इससे पहले चैनल था अभी क्रेडिट सेटलमेंट, उसके उसमें भी वही नंबर है व्हाट्सएप में मेरा पड़ा हुआ, तो उसके थ्रू भी मैसेज आते हैं, तो सब लोग परेशान होते हैं, तो मैं सबको तो नहीं रिप्लाई दे सकता ना। अब किसी आ, एक दिन में सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ इतने मैसेज आते हैं, तो कहाँ से रिप्लाई दूँगा आप बताइए। मेरा मोबाइल भी हैंग हो जाता है, समझ रहे हो आप, मोबाइल भी हैंग कर जाता है। तो आ, यही मैं बताने आया था कि सबसे पहले लोन एग्रीमेंट लेटर लो। लोन एग्रीमेंट लेटर दे नहीं देते हैं तो सीधे बोलो कि पेमेंट नहीं करेंगे, पहले लोन एग्रीमेंट लेटर दो, then हम पेमेंट करेंगे। और अपने सिविल में भी चेक कर लेना कि वो लोन एक्टिव है या नहीं है। और इस बाबत अगर वो लोन एग्रीमेंट लेटर नहीं देते हैं तो कंप्लेंट रजिस्टर कराओ। मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ कि आपको पेमेंट नहीं करना है, आप मेरी बात को फिर से समझ लीजिएगा, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ कि आपको पेमेंट नहीं करना है।
क्योंकि आप किसी से पैसा लेते हैं तो उनका पैसा दीजिए, लेकिन रूल्स के हिसाब से, according to RBI rules, according to Indian rules, according to law मैं आपको पेमेंट दूंगा। लेकिन आप अगर मुझसे अभद्रता करेंगे, मेरे कॉन्टैक्ट लिस्ट पे कॉल करेंगे, तो इस बाबत में कंप्लेंट भी रजिस्टर कराऊंगा। मैं डरता नहीं हूँ। आप अगर मेरे रिलेटिव को कॉल करोगे तो रिलेटिव को भी इन्फॉर्म कर दूंगा कि फेक लोन ऐप है। तो जितना आप इनसे डरेंगे उतना ज़्यादा आपको मानसिक प्रताड़ित करेंगे, बहुत ज़्यादा प्रताड़ित करेंगे। आपके मैसेज भी पढ़ लेते हैं, आप समझ नहीं पाएंगे, मतलब ये इतना इलीगल काम करते हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। उसको भी लेकर ये लोगों को टॉर्चर करते हैं। तो बस यही था इस वीडियो में। और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैन से सोइएगा अगर आपने लोन लिया है। जब तक लोन एग्रीमेंट नहीं, जब तक प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं, जब तक मेरे कॉन्टैक्ट पे कॉल करना बंद नहीं या मेरे कॉन्टैक्ट लिस्ट पर किसी भी नंबर पे कॉल जाता है तक पेमेंट नहीं करूँगा मैं, बोल दो। और कंप्लेंट भी रजिस्टर कराऊंगा, कोर्ट में पेमेंट दूंगा, ये भी बोल दो। आप भी केस रजिस्टर करा दो, कोई बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं होता, आप भी रजिस्टर करा दो। लंबे चौड़े अगर आप जंजाल में फंस गए ना, आपने आठ दस ऐप से बीस ऐप से लोन ले लिया और बहुत लाख का बिल बन गया है, तो कोर्ट जाओ, ये एक बेहतर सॉल्यूशन है आपके लिए। आप मेरी बात समझ रहे होंगे अच्छे से। और जो कोई लोन एग्रीमेंट, इनका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है, जो कंपनी प्ले स्टोर से ही रिमूव हो गई, उनका क्या पेमेंट आप कर पाएंगे और क्या वो ले पाएंगे। ठीक है, तो बस इतनी इन्फॉर्मेशन देनी थी। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ठोको अभी तुरंत, या लाइक जरूर किया कीजिए। लाइक से जब आप लाइक करते हो ना, मेरे को अच्छा लगता है लाइक करते हो। जब आप सब्सक्राइब करते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है आप सब्सक्राइब करते हो। और ये फर्जी जो लीगल नोटिस वगैरह भेजते हैं ना, उस संबंध में भी मैंने वीडियो बनाई है। फेक जो स्टैम्प पेपर पे ऐसे साइड क्रॉस में लिखा रहता है लीगल नोटिस, दिल्ली पुलिस का ये वो, उसके बारे में वीडियो अलग से फिर वो और बना दूंगा। आप एक बार और चेक कर लीजिए चैनल पे, लीगल नोटिस के संबंध में भी वीडियो है, नीचे लिंक भी दे दूंगा, तो वहाँ पर भी आप चेक कर लीजिएगा। तो लाइक ठोको, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।